हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपने मोबाइल में जितना भी चाइनीज़ ऐप इंस्टॉल है उसको कैसे डिटेक्ट करेंगे एंड उसको अपने मोबाइल से कैसे रिमूव करेंगे। तो इंडिया ने एक ऐप लॉन्च किया है। एक्चुअली ये जो ऐप्स है वन टच ऐप लैब, जो जयपुर राजस्थान का एक कंपनी है, उसने एक रिमूव चाइना ऐप बोल के एक नया ऐप लॉन्च किया है लास्ट मंथ का मिड में। तो वो ऐप क्या है, एंड्रॉयड बेस भी है और आपका आईफोन में भी चलेगा। तो उस ऐप से आप क्या कर सकते हैं, आपके मोबाइल में जितना भी चाइनीज़ ऐप है उसको आप डिटेक्ट करेंगे एंड डिलीट भी कर सकते हैं। तो पहले जान लेते हैं कि ये जो चाइनीज़ ऐप है उसको क्यों आप अपने मोबाइल से डिलीट करेंगे, क्योंकि जितना भी चाइनीज़ ऐप है, जैसे इधर लिस्ट दिया हुआ है 2017 में टॉप 100 में ओनली 18 चाइनीज़ ऐप था इंडिया का जो यूज़र है उसमें, मगर अभी 2018 में क्या हो गया, वो 44 हो गया। टॉप 100 में जितना भी ऐप्स था उसमें 44 ऐप्स चाइनीज़ का था। अभी 2020 में तो और भी ज़्यादा हो गया। तो ये जितना भी चाइनीज़ ऐप है ये अगर आपके मोबाइल में इंस्टॉल रहेगा तो आप जो भी ब्राउज़ करेंगे या गूगल पे सर्च करेंगे, कुछ भी करेंगे तो वो क्या करेगा, आपका मोबाइल का एक सर्विलेंस रखेगा। तो वो सर्विलेंस करके डेटा चोरी करेगा, करके जो चाइना का जितना भी सर्वर है उसमें वो भेजेगा। उसके बाद चाइनीज़ कंपनी और गवर्नमेंट क्या करेगा, उस हिसाब से उसका बिजनेस स्ट्रेटजी तैयार करके इंडिया में प्रोडक्ट, उस तरह का प्रोडक्ट भेजेगा कि किस तरह का प्रोडक्ट इंडिया का डिमांडिंग है। तो आप जैसे सर्च करते हो, जैसे आप चीज़ें शेयर करते हो, जो भी इंफॉर्मेशन आप मोबाइल से के थ्रू प्रोसेस करते हो, उस हिसाब से उन कंपनीज़ को पता चलता है कि इंडिया का मतलब जितना भी पब्लिक है उन लोगों का चॉइस क्या है अभी। तो ये तो हो गया एक तरह का बात। और ये इस ऐप के थ्रू बहुत सारा पैसा भी चाइनीज़ कंपनीज कमा रहा है, तो इंडिया का बहुत पैसा भी जा रहा है। और दूसरा बात है, कोई जैसे इंडिया में जो भी सिक्योरिटी सर्विस में है, डिफेंस में है, मिलिट्री में है, नेवी में है, वो लोग अगर ये मोबाइल में चाइनीज़ ऐप को रखते हैं तो क्या होगा, चाइना को उस चीज़ का लोकेशन पता चल जाएगा। जैसे अभी लद्दाख में डिस्टर्बेंस हो रहा है, आप लोगों को सबको पता है कि चाइना बहुत डिस्टर्ब कर रहा है लद्दाख का जो बॉर्डर है उसमें। तो इंडियन आर्मी का अगर मोबाइल में वो चाइनीज़ ऐप रहेगा, उससे वो लोग समझ पाएगा कि कहाँ पे कितना सोल्जर है, क्या है। ये तो बहुत डेंजरस हो सकता है, क्योंकि ये अभी का जो इंटरनेट का दुनिया है ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल भी है और बहुत ज़्यादा मतलब हार्मफुल भी हो सकता है। तो जितना जल्दी हो सके चाइना का हर एक ऐप को डिलीट कर देना है, क्योंकि जो चाइनीज़ प्रोडक्ट है उसको हम लोग संग संग अभी जैसे अपने ज़िंदगी से निकाल नहीं फेंक सकते, क्योंकि इंडिया में अभी ऐसे प्रोडक्शन नहीं हो रहे, तो इसके लिए एक दो साल लग जाएगा। जैसे Sonam Wangchuk बोल के जो आदमी है, आपको पता होगा कि उन्होंने बोला है कि आप देख लीजिए, ये जो है कि चाइनीज़ प्रोडक्ट को Boycott कीजिए कि सॉफ्टवेयर को एक हफ्ते के अंदर मोबाइल या डिवाइस से डिलीट कीजिए एंड जो हार्डवेयर है वो एक साल के अंदर करना पड़ेगा। तो इनसे मोटिवेट होके मैंने ये वीडियो बनाया है। तो ये जो ऐप्स है इसका नाम है रिमूव चाइना ऐप। तो उसको कैसे हम लोग इंस्टॉल करेंगे, गूगल में जाएंगे, Google Play Stores में जाके आपको इधर लिखना है remove china apps. तो ये जो आ गया 4.9 रेटिंग है, बहुत ही छोटा साइज है, 3.3 एम बी। कुछ दिन पहले लॉन्च हुआ, अभी तक 50 लाख से ऊपर लोगों ने इसको इंस्टॉल कर लिया। तो इंस्टॉल करके देखते हैं, ठीक है। इसका तो रेटिंग बहुत ही अच्छा है। तो देखिए इंस्टॉल हो रहा है ये। तो ये जैसे ही इंस्टॉल होगा आपके मोबाइल को स्कैन करेगा, उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन सा चाइनीज़ ऐप आपके मोबाइल में है। डायरेक्टली आप वहाँ से ही अनइंस्टॉल कर सकते हैं। और ये जो ऐप्स है, <coughs> इस ऐप का एक चीज़ है कि इस ऐप में सजेशन ऐप नहीं बोला गया है कि सब्सटीट्यूट ऐप क्या है जिस ऐप को आप डिलीट कर रहे हो उसका। तो वो शायद कुछ दिनों के अंदर ये अपडेट करेगा। तो मैं आपको कुछ ऐप का सब्सटीट्यूट ऐप भी बता दूंगा इसमें। तो इसको ओपन करके देख लेते हैं। देखिए अभी स्कैन करने के लिए बोल रहा है। देखिए सिक्स ऐप निकल गया, ठीक है। जैसे जेंडर है, एम आई स्टोर है। तो मैं अभी इसको अनइंस्टॉल करके देखता हूँ जेंडर को। देखिए इधर से ही ऑप्शन दे दिया, देखिए अनइंस्टॉल हो गया। इतना इजी है। एम आई स्टोर को भी कर देता हूँ। तो देखिए चार हो गया। तो ऐसे ऐसे सब ऐप्स को आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो अभी चले जाते हैं कि सब्सटीट्यूट ऐप के बारे में। जैसे टिकटॉक है, उसका जो सब्सटीट्यूट ऐप है वो है टैंगी। टैंगी वो गूगल का ऐप है। फिर जेंडर शेयर it का सब्सटीट्यूट ऐप है फाइल्स, वो भी गूगल का है। इंडियन है जियो शेयर। यूसी ब्राउज़र है, उसका सब्सटीट्यूट गूगल क्रोम या ओपेरा मिनी यूज़ कर सकते हैं, यूएस बेस है। क्लब फैक्ट्री का सब्सटीट्यूट टाटा क्लिक इंडियन है या फ्लिपकार्ट अमेजन यूज़ कर सकते हैं। ऐप्स लॉक का एप्टीट्यूड सब्सटीट्यूट है Norton apps lock and smart app lock. Cam scanner का भी सब्सटीट्यूट है, कैम स्कैनर भी चाइनीज़ है, इसका है एडोब स्कैन या Microsoft Office Lens, US based company है। पबजी अगर खेलते हो तो इसको अनइंस्टॉल कीजिए, उसका सब्सटीट्यूट है call of duty Apex Legends. ये दोनों ऐप्स हैं। तो और भी बहुत सारा ऐप्स का सब्सटीट्यूट आपको गूगल में मिल जाएगा या यूट्यूब में बहुत सारा वीडियोज़ है जहाँ पे मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो बाकी लोगों से शेयर कीजिए और जितना जल्दी हो सके विद इन ए वीक आपका मोबाइल से जितना भी चाइनीज़ ऐप है उसको डिलीट कीजिए एंड उसका सब्सटीट्यूट ऐप खोज लीजिए। ठीक है, thank you for watching this video. जय हिंद।